हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस video में। तो इस video में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम Download और इंस्टॉल कर सकते हैं Epson L3110 printer के Driver को, वो भी हमारे Windows 7 के PC या फिर laptop में। बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है। तो चलिए अपने video की ओर। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे हमारा Windows 7 32 बिट का है या फिर 64 बिट का है। उसे चेक करना बहुत सिंपल है। हम जाएंगे कंप्यूटर के ऊपर, कंप्यूटर के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज के ऊपर क्लिक करेंगे। प्रॉपर्टीज में यहाँ पे अगर सिस्टम टाइप में 64 बिट होगा तो वो मशीन 64 बिट का है। अगर यहाँ पे 32 बिट होगा तो वो मशीन 32 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम का होगा। मेरा मशीन 32 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम का है, इसे हम क्लोज कर लेंगे। इसके बाद हम जाएंगे किसी भी web browser में, मैं जा रहा हूँ गूगल क्रोम में। यहाँ पे हम टाइप करेंगे Epson L3110 printer driver और Enter की प्रेस करेंगे हमारे कीबोर्ड के ऊपर। तो यहाँ पे हमारी पहली लिंक आएगी, उसी को हमें ओपन करना है। इप्सन की ऑफिशियल वेबसाइट होगी, उसे ही हमें ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी इप्सन की वेबसाइट खुल जाएगी। यहाँ पे हमारे इप्सन का नाम होगा, उसी तरह से यहाँ पे हमारे प्रिंटर का मॉडल नंबर होगा L3110। तो यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम होगी। ये ऑपरेटिंग सिस्टम ऑटोमेटिक डिटेक्ट करता है, लेकिन कभी-कभी नहीं भी करता, जैसे कि इस केस में इसने नहीं की है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और आपका जो कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम होगा वो सेलेक्ट कीजिए। Windows 7 64 बिट है तो 64 बिट को ही जाइए, Windows 7 32 बिट है तो Windows 7 32 बिट को ही जाएंगे। बिट बराबर सेलेक्ट कीजिए। तो मेरा 32 बिट है तो मैं Windows 7 32 बिट को सेलेक्ट करूंगा। उसके बाद गो के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हम जैसे हम क्लिक करेंगे ये पेज रिफ्रेश हो जाएगा, फिर से एक बार पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम Windows 7 32 बिट आ चुकी है। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, एकदम नीचे आएंगे तो यहाँ पे Drivers और प्लस बटन है। तो इस Driver और प्लस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो Drivers मिलेंगे, एक है स्कैनर के Driver और दूसरे है प्रिंटर के Driver. हमें इन दोनों Driver की जरूरत है, बाकी किसी की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले मैं प्रिंटर स्कैनर के Driver को यहाँ पे Download करूंगा। तो यहाँ पे स्कैनर है, तो यहाँ पे Download में जाऊंगा, राइट क्लिक कर दूंगा, ओपन इन न्यू कर दूंगा। आप डायरेक्टली भी Download कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक न्यू वेबसाइट खुल जाएगी इप्सन की। तो यहाँ पे आप एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, नीचे Download होना आपका स्कैनर के Driver चालू हो जाएगी। इकसठ एम बी के आसपास, 61 एम बी के आसपास ये फाइल है, उसको ज़्यादा समय लगे लगेगा। शो ऑल में जाएंगे, शो इन अ फोल्डर में जाएंगे और इसे ड्रैग करके डेस्कटॉप के ऊपर लाएंगे और इसे क्लोज कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे स्कैनर के Drivers आ चुके हैं। उसके बाद हमें फिर से एक बार web browser में जाना है। इसे मैं बंद कर लेता हूँ, इसे भी बंद कर लेता हूँ। और इस बार यहाँ पे इस वेबसाइट में L3110 और उसके बाद इसके Drivers हमें प्रिंटर के Driver चाहिए, तो यहाँ पे जाएंगे, Download के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पेज फिर से एक बार रिडायरेक्ट हो जाएगा और नया पेज यहाँ पे खुल जाएगा। एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा Download जो है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। ये कुछ ही क्षणों में कंप्लीट हो जाएगा। शो ऑल में जाएंगे, शो इन अ फोल्डर में जाएंगे, इसे मिनिमाइज कर लेंगे और इसे ड्रैग करके डेस्कटॉप के ऊपर लाएंगे, इसे हम क्लोज कर लेंगे। तो अब हम चाहते हैं ये जो सेटअप फाइल है, ये जो सेटअप फाइल है प्रिंटर की, वो एक्चुअली एक जिप फाइल है और इसे हम अनजिप कर सकते हैं। तो इसे हम पहले अनजिप करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट फाइल्स होगी, एक्सट्रैक्ट फाइल्स के ऊपर राइट क्लिक करके क्लिक कर देना है, ओके कर देना है। तो यहाँ पे एक नया फोल्डर बन जाएगा, उसके ऊपर डबल क्लिक करना है, इसके अंदर एक फोल्डर होगा, उसके ऊपर डबल क्लिक करना है, उसके अंदर विन एक्स अगर 32 बिट होगा तो 86 होगा और अगर 64 बिट होगा तो 64 होगा। तो यहाँ पे डबल क्लिक करना है, यहाँ पे हमारे सारे ड्राइवर्स हैं और इसे हम इंस्टॉल करने वाले। तो इन ड्राइवर्स को हम मैन्युअली इंस्टॉल करने वाले, ये बहुत ही सिंपल और रिलायबल तरीका है। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम मैन्युअली इंस्टॉल करने के लिए स्टार्ट में जाएंगे, यहाँ पे कंट्रोल पैनल के ऊपर हम क्लिक कर देंगे, कंट्रोल पैनल में हम डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स में टॉप में ऐड अ प्रिंटर के ऊपर हम दो बार क्लिक कर देंगे तो नया ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। तो इसे मैं मिनिमाइज या बंद कर सकते हैं आप। यहाँ पे आप add a local printer, add a printer में ऐड अ लोकल प्रिंटर के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे पोर्ट, पोर्ट ही सबसे आईएमपी पार्ट है, तो यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आपको U S B zero zero one, zero zero two, zero zero three, zero zero four कौन सा भी यूएसबी पोर्ट मिले उस यूएसबी पोर्ट को सेलेक्ट कर देना है। नेक्स्ट को जाना है, यहाँ पे have डिस्क को जाना है, ब्राउज में जाना है, डेस्कटॉप के ऊपर जाना है, यहाँ पे आप न्यू, आपकी न्यूली क्रिएटेड फोल्डर होगा उसके ऊपर डबल क्लिक करना है, इसके ऊपर डबल क्लिक करना है, इस फोल्डर के ऊपर डबल क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको दो फोल्डर में दो फाइल्स मिलेंगी, किसी भी फाइल्स के ऊपर क्लिक कर दीजिए। मैंने पहले वाले किया, ओपन के ऊपर क्लिक कर देंगे, ओके के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो देखिए Epson L three one one zero series, ये सीरीज का प्रिंटर है, तो इस तरह से आ चुका है। उसके अंदर एक प्रॉब्लम है, देखिए यहाँ पे येलो मार्क आ चुका है, this driver is not digitally sign. तो ये ड्राइवर्स का डिजिटल साइन का प्रॉब्लम है, इसको भी मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा। आगे जाके हमें एक एरर आएगा, उसे सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप कोई भी नाम दे सकते हैं, मैं दूंगा एल थ्री वन वन जीरो, आप कोई भी नाम दे सकते हैं। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो कुछ ही क्षणों में नया एरर आएगा, आ गया एरर। तो इसके अंदर क्या करना है, आपको ये बोल रहा है ये डिजिटल साइन नहीं है, तो ये जो ड्राइवर है वो बाद में बनाए गए Windows 7 रिलीज होने के बाद, उसके कारण ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको install this software anyway, anyway किसी भी तरह से इसे इंस्टॉल कीजिए ऐसा बोलना है। तो यहाँ पे क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपका Installation फिर से स्टार्ट हो जाएगा, उसको कुछ समय लग सकता है, तब तक आप जरा वेट कीजिए। तो यहाँ पे आप प्रिंट, प्रिंट टेस्ट पेज के ऊपर अगर क्लिक करना चाहते हो तो प्रिंटर टेस्ट पेज के ऊपर क्लिक कीजिए या फिर फिनिश के ऊपर क्लिक कीजिए। हमारा प्रिंटर जो है वो अब इंस्टॉल हो चुका है। अब हमारा नेक्स्ट पार्ट है हमारा स्कैनर Driver को इंस्टॉल करना, ये भी बहुत ही ज़्यादा आईएमपी है। तो यहाँ पे स्कैनर Driver है, तो स्कैनर Driver के ऊपर डबल क्लिक करेंगे।
यस के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो ये अनजिप हो जाएंगे और हमारी सेटअप स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो Installation प्रोसेस फिर स्टार्ट हो जाएगा और उसे कुछ ही समय का वक्त लगता है, तब तक आप जरा वेट कीजिए। तो हमारा Installation जो है वो कंप्लीट हो चुका है। फिनिश के ऊपर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पार्ट क्या है हमारा, हमारा Installation का पार्ट कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट पार्ट है हमें चेक करना है printer बराबर इंस्टॉल हुआ है, परफेक्टली इंस्टॉल हुआ है नहीं। उसके लिए स्टार्ट में जाएंगे, कंट्रोल पैनल में जाएंगे, कंट्रोल पैनल को क्लिक करेंगे, डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स में जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आपको Epson L3110 दिखाई दे रहा है, इसका मतलब यह printer प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुका है आपके Windows 7 के PC या फिर laptop में, laptop में। तो दोस्तों इस video को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले video में, तब तक के लिए बाय।